Namaste dosto, swagat hai apka anshima boutique channel में। दोस्तों, आज मैं आपको 36 इंच के belt blouse की कट stichting बताऊंगी। दोस्तों, मैंने पिछले वीडियो में इसकी आपको cutting बताई थी। मैंने इसमें स्टेप बाय स्टेप आपको बताया था कि हम इसकी cutting कैसे करते हैं। दोस्तों, इसमें कुछ चीज़ें थी जो आपको stichting करते समय ही मुझे बतानी थी कि इसकी stichting करते समय हम कैसे इसको स्टिच करेंगे। तो उसी को बताने के लिए मैं इसके stichting की वीडियो लेके आई हूँ। तो ये जानने के लिए कि इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, तभी आप समझ पाएंगे कि जो निशान मैंने लगाया था वो stichting करते समय कैसे कट करेंगे और उसको कैसे सिलेंगे। तो दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए चलिए शुरू करते हैं अपने ब्लाउज़ की stichting. तो दोस्तों, हमें अपनी ब्लाउज़ वैसे ही सिलना है जैसे हम हर ब्लाउज़ सिलते हैं। ब्लाउज़ की stichting वैसे ही करनी है, लेकिन मुझे जो आपको मेन समझाना है वो मैं आपको समझा दे रही हूँ, वो आगे के पल्ले में होगा। देखिए दोस्तों, इसके लिए मैंने एक पल्ला तैयार कर लिया है और एक पल्ला मैंने ऐसे ही रखा है। मैं आपको जो बताना चाहती हूँ वो मैं आपको इसमें बता सकूँ। तो दोस्तों देखिए, मैंने ये यहाँ से हुक और आई की पट्टी का निशान लगाने के बाद मैंने पाव इंच एक्स्ट्रा निशान लगाया था। ये निशान मैंने क्यों लगाया था, यही चीज़ मैं आपको बताऊंगी। तो वो मैं देखिए, मैंने जब ये इसको मैंने तैयार किया है, मैंने अभी इसमें कट नहीं किया है जो मैं तिरछा निशान लगाई थी। इसमें जो तिरछा निशान लगा है उसको मैंने अभी कट नहीं किया है। तो देखिए इस दोस्तों, इसको पूरा तैयार करने के बाद यहाँ से ये चीज़ थोड़ा ऐसे झुका हुआ है और ये जब ऐसे रहेगा और हमारा गला बनेगा तो उसकी फिटिंग सही आएगी। और जब ये ऐसे झुका होगा तो हम जब यहाँ पट्टी लगाएंगे तो हमारी पट्टी भी थोड़ी सी ऐसे झुकी हुई आएगी। इसी की वजह से हमारा गला ये पूरा बराबर से बैठेगा नहीं। और जब हम इसकी cutting कर देते हैं, जो हमने ये तिरछा निशान लगाया है, इसकी cutting जब हम कर देते हैं तो ये हमारा बराबर से आ जाता है। तो देखिए दोस्तों, मैं यहाँ से आपको नाप के दिखा दे रही हूँ कि इसको कैसे करेंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ से नापने के बाद ये पाव इंच एक्स्ट्रा हमारा इधर आया है। देखिए ये हमारा यहाँ से हम नापेंगे, देखिए ये पाव इंच हमारा एक्स्ट्रा आया है। इसी के लिए हम इसकी cutting करते हैं। तो दोस्तों, हम stichting जब करेंगे, हम अगर cutting के समय ही इसकी cutting कर लेंगे तो हमें कोई दिक्कत नहीं होगा। stichting के समय हमें पूरा यहाँ से मिला के तब इसकी cutting करनी होगी। तो दोस्तों, इसीलिए इसको स्टिच मतलब कट करते समय ही इसकी cutting कर लें। अब मैं यहाँ से जब मैं इसको बराबर करूँगी तो यहाँ से मुझे अपना ऐसे करके इसको ये बराबर से कट कर लूँगी। देखिए दोस्तों, मैंने अब कट कर लिया है। अब ये हमारा हिस्सा बराबर से आ गया है। इसी तरह से जब हम इसको कटिंग करते समय इसकी कटिंग कर लेंगे तिरछे में, तो जब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे तो वो ऐसे बराबर से आ जाएगा और हमारा गला कहीं से भी ढीला नहीं होगा। ये जब हम पहनेंगे तो एकदम बराबर से ऐसे टाइट से बैठ जाएगा। तो दोस्तों, इसको आप कट करना ना भूलें। जब भी आप belt blouse बनाएं तो इसकी कटिंग करना ना भूलें। अगर इसकी कटिंग आप नहीं करेंगे तो आपका गला बराबर से नहीं बैठेगा। तो दोस्तों, मुझे जो बात बतानी थी इसमें वो मैं वो आपको बता दी हूँ कि मेन ये चीज़ हम क्यों कट करते हैं। अब मैं आपको इस ब्लाउज़ को पूरा तैयार करके दिखाती हूँ कि इसका लुक कैसे आएगा। दोस्तों, हमें स्टिचिंग करते समय जैसे हम नॉर्मल हर ब्लाउज़ तैयार करते हैं उसी तरह से हमें पीछे का पल्ला आगे का पल्ला तैयार कर लेना है, अपना स्लीव जोड़ लेना है, सब उसी तरह से हम कर लेंगे। बस ध्यान रहे कि ये कटिंग हमें करना ज़रूरी होता है। अब मैं आपको इस ब्लाउज़ को तैयार करके दिखाती हूँ कि इसकी, इसका लुक कैसा आता है। देखिए दोस्तों, मैंने ये ब्लाउज़ तैयार कर लिया है और आप देखिए इसका लुक कितना सही आया है। दोस्तों, ये चीज़ ऐसे झुक के नहीं आया है, जब ये ऐसे आता तो पहनने के बाद ये चीज़ ढीला आता और ये देखिए एकदम बराबर से आ गया है। जैसे हमारा हर ब्लाउज़ आता है, फोर टस वाला ब्लाउज़ आता है, उसी तरह से ये बराबर आ गया है। तो दोस्तों, इसको पहनने के बाद इसका फिट, इसकी फिटिंग एकदम परफेक्ट आएगी और ये एकदम सही होगा। तो देखिए दोस्तों, आप सामने से भी देख सकते हैं कि ये कितना सही से बन गया है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर इससे, इसकी सिलाई से संब-, सिलाई के संबंध में कुछ आपको हमसे पूछना है, कुछ जानकारी लेनी है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों, आप मेरी वीडियो को देखते हैं, उसे पसंद करते हैं, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।